नीतीश कुमार रेड्डी को भी सामने से कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा था, विकेटें गिर चुकी थी, बावजूद उसके वो स्कोर करते हैं क्विक फायर 50। और सिमिलर सिचुएशन में जब आते हैं विराट कोहली, उनको जब सामने से सपोर्ट नहीं मिल रहा होता है, शॉट सारे हैं उनके पास, बावजूद उसके वो इस तरह की तेज क्विक फायर इनिंग क्यों नहीं खेल पाते हैं। एक गेम जो ऑलमोस्ट हाथ से निकल चुकी थी, लास्ट ओवर में 39 चाहिए थे, दे नेवर गिव अप। तीन फास्ट बॉलर जा रहे हैं world cup, there should be Bumrah, Siraj and Arshdeep. And आगे बात करने से पहले अगर चैनल पे नए आए हो तो पहले सब्सक्राइब कर दो, हम डेली वीडियोस डाल रहे हैं सुबह सुबह, जल्दी लाइव स्ट्रीमिंग भी शुरू करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले प्रेस that subscribe button और फिर पूरी बात सुनो। Good morning everyone, you are watching IPL mornings with two sloggers. For some reason आज एक स्लॉगर मौजूद नहीं है, एंड which also means कि मुझे खुल के बोलने का मौका मिलेगा। लेकिन सबसे पहले बाहर निकल के आओ वो लोग जो कहते हैं कि जिस दिन C S K, M I, R C B का मैच ना हो उस दिन तो IPL देखने में मजा ही नहीं आता है। आज पूरे मजे दिला दिए गए हैं punjabkings और sunrisershyderabad के मैच में। We got to see a last ball thriller and what a batting it was by shashanksingh and ashutoshsharma once again. यही दो लड़कों ने लास्ट मैच भी फिनिश किया था। वो मैच अगर उन्होंने फिनिश किया होता अगेन C S K, M I या आरसीबी के लिए तो ये बहुत बड़े हीरो बन गए होते। उतनी बात इनकी हुई नहीं, बट आज वापस से परफॉर्म करके इन्होंने दिखा दिया कि वो कुछ फ्लूक नहीं था। These guys have actually got it in them. Detail में मैच की बात करते हैं, आइए। पहले बैटिंग की sunrisershyderabad ने और आज हमें पता चला कि what happens when their top order fail. क्या होगा जब जल्दी आउट हो जाएंगे अभिषेक शर्मा, जब रन नहीं बनाएंगे हेनरिक क्लासन, तब निकल के आएगा 20 साल का लड़का नीतीश कुमार रेड्डी। जी हाँ, उसने स्कोर की एक बहुत ही क्विक फायर 50 और उसके हीरोइक से सनराइजर्स पहुंची एक रिस्पेक्टेबल टोटल 180 के राउंड उन्होंने खड़ा किया। एंड एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पोस्ट देखा मैंने सोशल मीडिया के ऊपर, जो मैं चाहूंगा कि आपके ओपिनियन उस पर क्या है मुझे बताएं। नीतीश कुमार रेड्डी को भी सामने से कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा था, विकेटें गिर चुकी थी, बावजूद उसके वो स्कोर करते हैं क्विक फायर 50। और सिमिलर सिचुएशन में जब आते हैं विराट कोहली, उनको जब सामने से सपोर्ट नहीं मिल रहा होता है, शॉट सारे हैं उनके पास, बावजूद उसके वो इस तरह की तेज क्विक फायर इनिंग क्यों नहीं खेल पाते हैं। बहुत ही पोलराइजिंग इशू है, इस पे जो भी आपके कमेंट्स हो बताइएगा, मैं पढ़ूंगा, अगले एपिसोड में डिस्कस भी करूंगा वापस से। Coming back to the first inning, 4 विकेटें ली अर्शदीप सिंह ने। पूरे दिन सोशल मीडिया पे डिस्कशन हो रहा था, ये वर्ल्ड कप जा रहा है, वो वर्ल्ड कप जा रहा है। I am very happy कि इस तरह की परफॉर्मेंस से अर्शदीप ने अपना केस स्ट्रॉन्ग कर लिया है, क्योंकि मेरा अभी भी मानना है अगर 3 फास्ट बॉलर जा रहे हैं world cup, there should be Bumrah, Siraj and Arshdeep. Yes, uh, Siraj is not performing at RCB, but still he has got it in him. Coming back to the second innings now, chase करने आए Punjab Kings and they did the very Punjab Kings thing that they always do. shikhardhawan वापस से फेल हो गए और अंग्रेजों ने, जिन्होंने भारत को लूटा था 47 से पहले, they continue to rob Punjab Kings in the daylight still. Sam Curran ने रन नहीं किया वापस से, बेयरस्टो तो बिल्कुल ही मतलब, uh, और लिविंगस्टन इंजर्ड ही चल रहे हैं। सो ये अंग्रेज अभी भी लूट रहे हैं punjabkings को। I don't know why, क्यों उनके हाथों वो लूट रहे हैं। मैच ऑलमोस्ट हाथ से निकल गया था।
जितेश शर्मा ने एक दो शॉटें लगाई, बट कहीं ना कहीं ये खबरें शायद उन तक भी पहुंची गई हैं कि Rishabh Pant is the one going to the World Cup, तो उनकी परफॉर्मेंस पे भी वो प्रेशर कहीं ना कहीं दिख रहा है। संजू के रन आ रहे हैं, ऋषभ पंत के रन आ रहे हैं, जितेश आई थिंक अब रेस में पीछे हो गए हैं। बट लास्ट मैच के जो हमारे हीरो थे shashanksingh और ashutoshsharma, उन्होंने दिखा दिया कि it wasn't a fluke. Last match उन्होंने फिनिश किया, हर तरह की क्लिप्स चली कि भैया स्कोर बोर्ड पे नहीं आया था तो क्लैप नहीं हुई उनके लिए। इस तरह की परफॉर्मेंस अगर वो दे देते किसी भी बड़ी टीम के लिए, सीएसके के लिए, एमआई के लिए, और आरसीबी भी बड़ी टीम्स में आ जाती है क्योंकि उनका फैन बेस बड़ा है, ट्रॉफी तो उन्होंने जीती नहीं है, बट उनके लिए अगर कोई प्लेयर इस तरह की परफॉर्मेंस देता है वो सोशल मीडिया पे छा जाता है। इन दोनों को कहीं ना कहीं मुझे लगता है वो ड्यू मिला नहीं था, तो इन्होंने रिमाइंड कराया लोगों को कि भाई हमारा कोई वन टाइम थिंग नहीं थी, ये तो हमारे लिए हैबिचुअल है। एक गेम जो ऑलमोस्ट हाथ से निकल चुकी थी, लास्ट ओवर में 39 चाहिए थे, they never gave up, last over में 29 चाहिए थे, तब भी इन्होंने छक्के लगाए, सिंगल डबल कुछ कुछ आ गए। Courtesy to all the catch drops that Hyderabad did, but no credit should be taken away from the batters too. बहुत ही ज़बरदस्त इन्होंने परफॉर्मेंस की दोनों लड़कों ने, very happy for them. And this is where I feel good about the IPL. Every game, every week we get new heroes. And I would like to mention the SRH bowling also here. आज भुवनेश्वर कुमार ने वापस से 140 के क्लिक किया, अच्छी बॉलिंग डाली उन्होंने। वहीं patcummins ने दिखा दिया है कि हाँ भाई, प्राइस टैग का इस फॉर्मेट में अच्छा ना कर पाने का ये सारा बैगेज वो पीछे छोड़ के आए हैं। He is actually leading this team quite nicely. And talking of Pat Cummins, मैं यहाँ पे नाम लेना चाहूंगा हमारी लास्ट वीडियो पे कमेंट करने वाले इट्स अंडरस्कोर संकलन 17 का। इन्होंने बहुत अच्छा चीज़ रेज की जब हम कल बात कर रहे थे कि ऑस्ट्रेलियन सारे ही अंडर परफॉर्म कर रहे हैं, तो इन्होंने हमें याद दिलाया कि नहीं, patcummins और ट्रेविस हेड कंसिस्टेंटली अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। सो यस, patcummins ने कहीं ना कहीं इनकी बात सही साबित कर दी। And yes, we missed out on these names, ये इसके लिए वी अपोलोजाइज एज वेल। अब मैं बात करूं अगर कल के मैच की, जो कि है जीटी वर्सेस आरआर। जीटी की लूजिंग स्ट्रीक कुछ ज़्यादा ही लंबी हो गई है, आरआर की विनिंग स्ट्रीक कुछ ज़्यादा ही लंबी हो गई है। होम ग्राउंड है आरआर का, इसलिए मैं एडवांटेज दूंगा आरआर को। और GT now needs to fix their middle order. Shubman Gill पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है वो टीम, बॉलिंग भी कुछ खास नहीं कर रही है, मोहित शर्मा प्रेडिक्टेबल हो रहे हैं, उनकी अब पिटाई हो रही है। राशिद और नूर के 8 ओवर छोड़ दें तो बाकी के ओवर काफ़ी ऑर्डिनरी लग रहे हैं। GT has a lot to cover up. मैं कल जा रहा हूँ आरआर के साथ में। आ, आपकी क्या प्रेडिक्शन है हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। एंड जीटी बहुत पिछड़ती जा रही है ऑनेस्टली। जाते जाते एक सवाल भी मैं आपके लिए छोड़ के जाना चाहूँगा कि मेरी नज़र में एक स्टैट आई है that CSK has been the best side when it comes to having the most successful record at home. उनका विन टू लॉस रेशियो जो है वो सबसे हेल्दी है at their home ground Chepauk. It's for a reason that they are called Chepauk Super Kings. But आप मुझे बताइए कि सारी टीम्स के अंदर सबसे बेकार होम रिकॉर्ड किसका है? If you know that, do let us know in the comments. Comments जो आप आगे करेंगे वो तो हम पढ़ने ही वाले हैं on the Virat Kohli issue जो मैंने रेज किया। बाकी मुद्दों पे भी अपनी राय कमेंट्स में रखिए। होपफुली कल वापस से दोनों sloggers साथ में होंगे। Thank you so much for all the love that you have shown. And यहाँ तक अगर आई गए हैं, पूरा वीडियो आपने देख लिया है तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाना। Will see you soon tomorrow same time, थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, but yes, on that note, thanks for watching, bye, take care.